स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो आपने भी अपना ITI का सर्टिफिकेट डाउनलोड कर लिया होगा 2018, 20, 19, 21, 19, 20, जिस भी ट्रेड से आप होंगे आपने अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड किया होगा। आप सर्टिफिकेट पे आपको इस तरह का एक सिग्नेचर दिख रहा होगा जिसमें कि आपको एक क्वेश्चन मार्क दिख रहा होगा। पहले जनरली ये साइन आते थे या स्टाम्प आता था, अब आजकल सर्टिफिकेट्स पे डिजिटल साइन आता है। अब इस डिजिटल साइन को आप इसी तरह से भी अपलोड कर देते हैं कई जगह पे, या इसको आपको करना होता है वेरीफाई, जिससे कि क्या हो जाए, ग्रीन टिक हो जाए। यहाँ पे इस साइन पे आप अगर क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देखेंगे सिग्नेचर not verified लिखा होगा, आप जूम करके भी देख सकते हैं। तो इस सिग्नेचर को क्या करना होता है, वेरीफाई करने की ज़रूरत होती है। तो कई बार इसे आप लेकर परेशान होंगे कि आपको इसको कैसे वेरीफाई करना है, कैसे इसे ग्रीन टिक करना है। तो उसे आप दो तरीके से कर सकते हैं। एक आप कर सकते हैं जो एडोब एक्रोबैट pdf रीडर होता है, एडोब डीसी, ठीक है। दूसरा आप कर सकते हैं इसको फॉक्सिट रीडर से, ठीक है। लेकिन ये दोनों चीज़ें आपका जो फॉक्सिट pdf रीडर है, एडोब एक्रोबैट डीसी है, ये दोनों आपके सिर्फ और सिर्फ लैपटॉप या डेस्कटॉप यानी कंप्यूटर से ही होंगे, मोबाइल फ़ोन से आप ये चीज़ नहीं कर सकते हैं। तो उसी का पूरा प्रोसेस इसमें देखेंगे। अगर आपका भी ऐसा है तो आप उसको कैसे वैलिडेट कर पाएंगे। अगर आप खुद का कर सकते हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो अपने ITI में दिखा सकते हैं यही सेम वीडियो, ये पूरा प्रोसेस कि ऐसे कर दीजिए। एडोब से या फॉक्सिट रीडर दोनों से हो जाएगा, या साइबर कैफ़े पे भी आप करवा सकते हैं अगर वहाँ से होता है तो। तो ये कैसा दिखेगा होने के बाद, तो जैसे आप इसको वैलिडेट कर देंगे कुछ इस तरह का दिखेगा। यहाँ पे आपको एक ग्रीन टिक दिखेगा, साथ में लिखा हुआ दिखेगा सिग्नेचर वैलिड। तो इस तरह से आपको भी अपना सर्टिफिकेट कर लेना। उसको करने के बाद ध्यान दीजिए, आपको इसे कर लेने के बाद सिर्फ उस पर छोड़ नहीं देना, आपको इसे प्रिंट करके फिर सेव करके रखना होगा। अदरवाइज आप दूसरी यहाँ उसको डायरेक्ट वहाँ से सेंड करेंगे, वो अपने कंप्यूटर में ओपन करेंगे, फिर से यहाँ पर क्या आएगा, क्वेश्चन मार्क उनको देखने को मिल जाएगा। तो इसे कैसे वैलिडेट करना है पूरा प्रोसेस देखते हैं। हम आपको ले चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, वहाँ पे आप पूरा प्रोसेस देख सकते हैं।
जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे हम आ गए हैं कंप्यूटर के अपने। इसमें आपको सबसे पहले जो आपका सर्टिफिकेट है उस फाइल को आपने जो डाउनलोड की उस फोल्डर में आपको जाना है। तो यहाँ पे हमने उसको डाउनलोड्स में रखा हुआ, डाउनलोड्स में जाएगा। एक कैंडिडेट्स ने हमको इसको सेंड की थी तो उनका हमने किया, तो उसी पे हमने इसको रिकॉर्ड किया आप लोगों को बताने के लिए। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने सर्टिफिकेट ओपन हो जाएगा। आपको इसे ओपन करना है एडोब रीडर में। अगर आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में एडोब रीडर नहीं है लेटेस्ट, तो आपको गूगल से फ्री में आपको मिल जाएगा, डाउनलोड कर लेना है और उसको इंस्टॉल करने के बाद उसी से इसको ओपन करना है एडोब रीडर से। जैसे आप ओपन करेंगे यहाँ पे आप देखेंगे सिग्नेचर पे क्लिक करने का ऑप्शन आपको मिलेगा, वहाँ पे क्लिक करके आपको सिग्नेचर प्रॉपर्टीज़ पे जाना है। सिग्नेचर प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद आपको करना है शो सिग्नेचर सर्टिफिकेट, यानी शो साइनर सर्टिफिकेट पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आएगा आपको, और भी कहीं छेड़छाड़ नहीं करनी आपको। क्लियरली यहाँ पे एक्सपोर्ट का ऑप्शन दिख रहा है, एक्सपोर्ट, तो एक्सपोर्ट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे आपके सामने एक नया विंडो ओपन होगा। इसमें आपको कोई भी चेंजेस नहीं करने हैं, आपको सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट जो आपका नेक्स्ट यहाँ दिख रहा है बैक के बगल, आपको नेक्स्ट पे क्लिक करते जाना है, जैसा कि हम कर रहे हैं वीडियो में आप देख सकते हैं। ऊपर आप देख लीजिए सारी चीज़ें हैं समझने के लिए हैं आपके।
आपको सिंपल कहाँ टिक करना है, नेक्स्ट पे। देन यहाँ पे आएगा कुछ नेम एंड टाइटल लिखने का, आप चाहें तो कुछ नेम दे सकते हैं, अदरवाइज ये फील्ड मैंडेटरी नहीं है, इसको आप नहीं भी देंगे, आप नेक्स्ट कर सकते हैं बिना यहाँ पे कोई चीज़ लिखे। फिर भी मैं इसको एक नाम दे देता हूँ, आप नाम में देख रहे होंगे हमने लिख दिया सूरज तिवारी। एंड इसी तरह टाइटल में हम कुछ भी एक्स वाई जेड या आप A B C D something जो भी आप चाहें कुछ एक टाइटल आप लिख सकते हैं, अदरवाइज आप ऐसे भी नेक्स्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने वो टाइटल लिख लिया। अभी आपको अगेन क्या करना है, फिर से आपको नेक्स्ट पे ही क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ आप देखेंगे आपसे कुछ एक फोल्डर में सेव करने का ऑप्शन मांगेगा। नेक्स्ट आप करते हैं तो यहाँ आप देखिए आपसे पूछ रहा है यस, तो आपको यस कर देना है। यस करने के बाद फिर से आपको देखिए वहाँ पे एक साइन शो करने का ऑप्शन देगा, वहाँ पे आपको कुछ नहीं करना। अगेन आपको क्या करना है, नेक्स्ट पे फिर से क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक फोल्डर मांगेगा आपको, पाथ एक मांगेगा आपको कहाँ पे वो चीज़ सेव करनी है जो एक्सटेंशन फाइल होगी। तो उसके लिए आप कुछ भी एक डेस्कटॉप या कोई भी एक फोल्डर आप चूज करके रख सकते हैं जहाँ पे वो जाके ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगी। अगेन आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको देखिए कुछ इस तरह से दिखेगा। देन यहाँ आपको फिनिश दिखेगा। नेक्स्ट की जहाँ पे आपको फिनिश दिखेगा, आपको वहाँ क्या करना है, इसको अब फिनिश कर देना है। जैसे आप देखिए फिनिश पे क्लिक करेंगे, फिनिश हो गया। अभी आपको क्या करना है, ऊपर आप देख रहे होंगे एक ऑप्शन है ट्रस्ट का, फोर्थ नंबर पे आप देखेंगे समरी है, डिटेल है। देन आपको एक ट्रस्ट का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है और ऐड टू ट्रस्टेड सर्टिफिकेट पे क्लिक करना होगा। तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे ट्रस्ट, उस पर क्लिक किया, add to trusted certificate, okay करना है आपको। अभी यहाँ पे आपको जितने बॉक्सेस दिख रहे हैं उनमें आपको क्या करना है, सभी में टिक मार्क लगा देना है और टिक मार्क लगाने के बाद क्या करना है, ओके। जैसे आप ओके करेंगे, जो आपके रेड कलर के क्रॉस दिख रहे थे वहां पे आप देखेंगे ओके करने के बाद वो भी आपका ग्रीन कलर में टिक हो जाएगा। अगेन आप जाएंगे सो साइनर सर्टिफिकेट में, ट्रस्ट में आप जाएंगे, देखिए वहां पे वो सारा ग्रीन हो चुका है। अभी आपको ओके कर देना है और वैलिडेट सिग्नेचर पे क्लिक करना है। जैसे देखिए हमने वैलिडेट सिग्नेचर किया, क्या हो गया यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क था वो वैलिडेट हो गया और वहां पे आपको ग्रीन कलर का एक टिक का निशान आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे ये सर्टिफिकेट क्या हो चुका है, ये साइन जो थी वो क्या होगी, वैलिडेट हो गई है और आपको ये वैलिडेटेड सिग्नेचर यहाँ पे मिल रहा है। अभी आपको क्या करना है कि इसको ऐसे अगर आप कहीं शेयर करते हैं, किसी को मेल करते हैं या खुद को व्हाट्सअप करते हैं यहाँ से डायरेक्ट, तो क्या होगा, जहाँ भी आप सेंड करेंगे वहाँ पे फिर से क्वेश्चन मार्क बना हुआ आपको दिखेगा। तो इसका तरीका क्या है, हमेशा के लिए आपका ये टिक रहे उसके लिए आपको क्या करना है, इस पेज को प्रिंट करना है। चाहे आप कंट्रोल पी प्रेस करके कर सकते हैं या वहाँ पे प्रिंट का एक आइकॉन दिख रहा है वहाँ पे आपको क्लिक करना है एंड इसको प्रिंट करने के बाद इसको सेव एज pdf कर लेना है। जब इसको आप सेव एज pdf कर लेंगे, यहाँ पे देखिए प्रिंट करने पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेव एज pdf का, तो माइक्रोसॉफ्ट पॉइंट टू pdf लिख रहा है यहाँ पे। तो जैसे आप प्रिंट टू pdf कन्वर्ट कर लेंगे, इसके बाद क्या होगा, ये आपके पास pdf में सेव हो जाएगा और हमेशा आप इसको जहाँ भी सेंड करेंगे, कहीं भी अपलोड करेंगे, तो ये सिग्नेचर ऑलवेज आपका उस पर शो होगा, फिर से क्वेश्चन मार्क यहाँ पे नहीं बनेगा। इसको किसी भी फोल्डर में जो आपको फाइल नेम देना हो अपने नाम के साथ, जैसा भी आप फोल्डर में सेव करना चाहें, आप अगर साइबर कैफे पे बैठ के कर रहे हैं या करवा रहे हैं तो वहाँ पे भी आप ईजिली कर सकते हैं। उसके बाद आप इसको अपने मेल पर या अपने व्हाट्सएप पर या अपने मेमोरी कार्ड में या जिसमें भी आपको लेना अपने स्टोरेज डिवाइस में आप इसको लेकर रख सकते हैं। इसका आप एक हार्ड कॉपी प्रिंट आउट भी निकलवा के रख सकते हैं। आपका सर्टिफिकेट है, इसको सुरक्षित रखिए। नीचे आप देख रहे होंगे पॉकेट टाइप का सर्टिफिकेट भी है, जिसको आप फोल्ड करके एज ड्राइविंग लाइसेंस अपने वॉलेट में भी रख सकते हैं। तो ये पूरी तरह से आपको समझ में आ गया होगा I hope video. और यहाँ पे हम देख लेते हैं, एक बार हम ओपन करके दिखा देंगे आपको कि किस तरह से आपको यहाँ देखिए open with Adobe Acrobat Reader DC, इस तरह से आपको हमेशा उसी से ओपन करना, किसी और चीज़ से ओपन अगर आप करते हैं तो जैसे आप गूगल क्रोम से ओपन करते हैं, देखिए यहाँ पे गूगल क्रोम से ओपन करेंगे तब भी आपको क्या होगा, वो सर्टिफिकेट जो होगा वहाँ पे वैलिडेटेड दिखेगा। ठीक,
करवा के उसका प्रिंट आउट अपने पास रख लीजिए, जिससे कि ग्रीन टिक रहे, आपको इससे आगे कोई परेशानी भी नहीं आएगी। वैसे तो आप वो भी अपलोड कर देते हैं तो कोई परेशानी नहीं रहती, बट करवा के रखिए, इन फ्यूचर क्या पता कभी आपको इसकी वजह से दिक्कत आ जाए, आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। बाकी चैनल पे बने रहिए, आपको स्टडी की वीडियोज सारी मिलना शुरू हो गई। इंजीनियरिंग ड्राइंग का भी हमने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बनाना स्टार्ट कर दिया है। मिलते हैं अगली वीडियो में।